नमस्कार, मैं हूं सृष्टि। द वायर बुलेटिन में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। एक बार नजर डालते हैं आज की बड़ी सुर्खियों पर। दिल्ली में तीन बच्चियों की मौत भुखमरी से ही हुई थी, विसरा रिपोर्ट। सीबीआई विवाद, आलोक वर्मा को नहीं मिली क्लीन चिट, सुप्रीम कोर्ट ने सीवीसी जांच पर मांगा जवाब। आज से दो महीने के लिए खुलेगा सबरीमाला मंदिर, केरल सरकार अदालती आदेश लागू करने पर अडिग। असम नागरिकता संशोधन विधेयक के खिलाफ सत्तर संगठनों का प्रदर्शन, धारा 144 लागू। कंबोडिया, ख़मेर रूज नेता लाखों लोगों का कत्ल करने के दोषी पाए गए। शुरुआत करते हैं आज की पहली खबर से। दिल्ली के मंडावली में बीते जुलाई महीने में तीन बच्चियों की मौत हो गई थी। तीनों बच्चियां सगी बहनें थीं, उम्र उनकी दो, चार और आठ साल थी। बहरहाल अभी विसरा रिपोर्ट में ये बात सामने आई है कि उन्हें कई दिनों से खाना नहीं मिला था, भूख की वजह से ही उनकी मौत हुई है। जांच के दौरान लड़कियों के शरीर में कोई जहर नहीं मिला है। हालांकि उस समय लेकर इस बात को काफ़ी विवाद था कि उनकी मौत भुखमरी की वजह से हुई है या इसकी कोई और अन्य वजह है। राज्य की आम आदमी पार्टी सरकार ने मामले में मजिस्ट्रेट जांच के आदेश दिए थे। विसरा रिपोर्ट से ये कंफर्म हो गया है कि इन बच्चियों की मौत जो है वो भूख की वजह से ही हुई थी। घटना के पहले जो इनके मजदूर पिता थे वो काम के लिए गए थे, माँ भी मानसिक रूप से बीमार हैं। ये परिवार पश्चिम बंगाल का रहने वाला है। हाल ही में जुलाई में ही दिल्ली के मंडावली इलाके में रहने आए थे। तीनों बहनों के दो बार पोस्टमार्टम हुए। जो पहला पोस्टमार्टम था वो लाल बहादुर शास्त्री अस्पताल में कराया गया, दूसरा जीटीबी अस्पताल में कराया गया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में डॉक्टरों ने कहा था कि शरीर से खाने का कोई अंश तक नहीं मिला। लगता है उन्हें सात आठ दिन से खाना नहीं मिला है। बुलेटिन की अगली खबर की अगर हम ओर चले तो सीबीआई विवाद में एक नया मोड़, आलोक वर्मा को नहीं मिली है क्लीन चिट, सुप्रीम कोर्ट ने सीवीसी जांच पर जवाब मांगा है। आपको बता दें, सीबीआई निदेशक आलोक वर्मा पर जो विशेष निदेशक स्पेशल डायरेक्टर राकेश अस्थाना द्वारा लगाए गए आरोपों को लेकर एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई शुरू हुई। आ, कोर्ट ने बीते सोमवार को सीवीसी द्वारा आलोक वर्मा मामले में जो आ, रिपोर्ट दी गई थी वो वर्मा को सौंप दी और उनसे सीलबंद लिफाफे में इस पर जवाब देने को कहा गया। इस मामले में अब अगली सुनवाई 20 नवंबर को होगी। आ, सुनवाई के दौरान जो मुख्य न्यायाधीश हैं रंजन गोगोई, उन्होंने कहा कि सीवीसी द्वारा जो जांच रिपोर्ट दी गई है उसमें मिली-जुली बातें हैं और जो मांग की गई है कि कुछ आरोपों को लेकर अतिरिक्त जांच की जरूरत है। हालांकि विशेष निदेशक राकेश अस्थाना की ओर से जो पैरवी कर रहे हैं उनके वकील हैं मुकुल रोहतगी, उन्होंने भी सीवीसी की जांच रिपोर्ट उनको देने के लिए कहा, मांग की, लेकिन कोर्ट ने उनकी मांग को ठुकरा दिया है। बहरहाल कोर्ट ने रजिस्ट्री को आदेश दिया है कि सीवीसी रिपोर्ट आलोक वर्मा के जो वकील हैं फाली एस नरीमन, उनको दे दिया जाए और कहा है कि सीलबंद लिफाफे में इस मामले पर जो जवाब है वो सौंपा जाए। आ, कोर्ट ने इस मामले में कहा है कि जो आम जनता है उसका विश्वास सीबीआई पर और संस्थान की जो पवित्रता है उसको बनाए रखने के लिए एकमात्र यही रास्ता है। सुप्रीम कोर्ट ने आलोक वर्मा को सोमवार यानी कि 19 नवंबर को एक बजे तक का ये जो जवाब है वो देने के लिए समय दिया है। रिपोर्ट की एक कॉपी जो है वो अटॉर्नी जनरल और सॉलिसिटर जनरल को भी दी जाएगी। बहरहाल केंद्र सरकार ने 23 अक्टूबर को सीवीसी के आदेश पर आलोक वर्मा से सारे अधिकार ले लिए थे, उनको छुट्टी पर भेज दिया था और उनकी जगह पर एम नागेश्वर राव को सीबीआई का अंतरिम निदेशक नियुक्त किया था। आलोक वर्मा ने इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी, इसे रद्द करने की मांग की थी। पिछली बार इस मामले में सुनवाई करते हुए कोर्ट ने कहा था कि सीवीसी सुप्रीम कोर्ट के जज ए के पटनायक की निगरानी में आलोक वर्मा पर लगाए गए जो आरोप हैं उनकी जांच करे। सीवीसी ने बीते सोमवार को आलोक वर्मा पर राकेश अस्थाना द्वारा लगाए गए आरोपों की जो रिपोर्ट थी वो सीलबंद लिफाफे में सुप्रीम कोर्ट को सौंपी थी। बहरहाल इस मामले की अगर जांच देखें तो मुख्य न्यायाधीश Ranjan Gogoi, justice S K Kaul, justice K M Joseph की पीठ जो है वो आलोक वर्मा की याचिका और एनजीओ कॉमन कॉज की जनहित याचिका पर यह सुनवाई कर रही है। जो सीबीआई के विशेष निदेशक हैं राकेश अस्थाना, उन पर भी भ्रष्टाचार के बड़े आरोप लगे हैं। उन्होंने आ, कहा गया है कि मीट कारोबारी मोइन कुरैशी भ्रष्टाचार मामले में हैदराबाद के एक व्यापारी से दो बिचौलियों के जरिए पाँच करोड़ रुपए की रिश्वत मांगी है। सीबीआई का आरोप है कि तीन करोड़ रुपए उनको पहले ही दिए जा चुके हैं। सीबीआई ने इस मामले में राकेश अस्थाना के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर लिया है। अस्थाना के खिलाफ एफआईआर दर्ज करते ही देश की सबसे बड़ी जांच एजेंसी में जो बहुत लंबे समय से विवाद चल रहा था वो एकदम गर्मा गया और अस्थाना ने भी वर्मा के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोप लगाए। कहा जा रहा है सीबीआई के दोनों वरिष्ठतम अधिकारी, दोनों इतने सीनियर ऑफिसर्स के बीच में जिस तरह का घमासान मचा हुआ था उसको देखते हुए, जिस तरह से विश्वसनीयता पे एजेंसी के सवाल उठ रहे थे उसको देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आदेशों पर ही दोनों अधिकारियों को छुट्टी पर भेज दिया गया है। बहरहाल जो कार्मिक मंत्रालय के अधीन ही सीबीआई काम करती है, इस समय इस मंत्रालय के प्रभारी नरेंद्र मोदी हैं। सरकार का ये कहना है कि सीवीसी की ही सलाह पर इन दोनों अधिकारियों को छुट्टी पर भेजा गया है। बात करेंगे इतने समय से जो चल रहा है सबरीमाला विवाद पर। आज से दो महीने के लिए खुलेगा सबरीमाला मंदिर, केरल सरकार अदालती आदेश लागू करने पर अडिग। सबरीमाला मंदिर में 10 से 50 साल तक की महिलाओं के प्रवेश को जो अनुमति मिली, उसके बाद जिस तरह का प्रतिरोध का सामना हो रहा है उसके समाधान के लिए गुरुवार को एक अहम सर्वदलीय बैठक बुलाई गई, जिसमें कोई सहमति नहीं बन पाई है। केरल सरकार सुप्रीम कोर्ट के आदेश को लागू करने पर अड़ी रही, जिसकी वजह से विपक्ष बैठक से चला गया। तीन घंटे तक इस चली इस बैठक के बाद मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन ने कहा कि उनकी सरकार भगवान अयप्पा के मंदिर में प्रार्थना के लिए सभी उम्र की महिलाओं को जो प्रवेश की इजाज़त से संबंधित सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, 28 सितंबर का जो आदेश है, उसे लागू करने के लिए बाध्य है, क्योंकि इस पर किसी तरह की स्थगन नहीं लगा है। विपक्ष ने इस बैठक को ढोंग करार दिया है। अदालती आदेश लागू करने पे जो वाम लोकतांत्रिक मोर्चा सरकार के फैसले के खिलाफ राज्य में Congress, भाजपा, आरएसएस और दक्षिणपंथी संगठनों के कई प्रदर्शन हो चुके हैं। बहरहाल आपको बता दें, अदालत के इस आदेश के बाद पिछले महीने से दो बार ये मंदिर खुला, कुछ महिलाओं ने प्रवेश करने की कोशिश भी की, लेकिन जिस तरह से श्रद्धालुओं का, विभिन्न हिंदू संगठनों का प्रदर्शन चल रहा है, उसके चलते वे प्रवेश नहीं कर पाए। इस बीच महिला अधिकार कार्यकर्ता और भूमाता ब्रिगेड की जो संस्थापक हैं Tripti Desai, वो छह अन्य महिलाओं के साथ कोची एयरपोर्ट पहुँच गईं। उन्होंने राज्य सरकार से सुरक्षा की मांग भी की, लेकिन महिलाओं के प्रवेश का जो विरोध कर रहे श्रद्धालुओं के प्रदर्शन के कारण तृप्ति एयरपोर्ट से बाहर नहीं आ सकी। जो प्रदर्शनकारियों का कहना था कि देसाई तथा उनके साथियों को हवाई अड्डे से बाहर नहीं आने दिया जाएगा। असम में नागरिकता संशोधन विधेयक 2016 के खिलाफ प्रदर्श प्रदेश भर में अगर देखें तो करीब 70 संगठन शुक्रवार को गुवाहाटी में विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इस बीच पुलिस ने किसी तरह के तनाव न होने की संभावना के चलते धारा 144 लागू कर दी। ये सभी संगठन गुवाहाटी के जनता भवन के सामने प्रदर्शन कर रहे हैं। मालूम हो कि ये जो नागरिकता संशोधन विधेयक है 2016, उसको लोकसभा में नागरिकता अधिनियम 1955 में बदलाव के लिए लाया गया है। असम सहित नॉर्थ ईस्ट के कई राज्यों में इसका विरोध हो रहा है। विधानसभा के आगामी सत्र में इस संशोधन पर एक जेपीसी की रिपोर्ट पेश किए जाने की भी उम्मीद जताई गई है और इस प्रदर्शन की अगुवाई जो है वो कृषक मुक्ति संग्राम समिति कर रहे हैं। इसके प्रमुख और आरटीआई कार्यकर्ता जो हैं अखिल गोगोई, उनका कहना है कि धारा 144 लागू करके उनके विरोध को दबाने की कोशिश की जा रही है। आपको बता दें, केंद्र सरकार ने जो नागरिकता संशोधन विधेयक के माध्यम से अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान, इन जगहों के हिंदुओं, सिखों, बौद्धों, जैन, पारसियों और ईसाइयों को बिना वैध दस्तावेज के भारतीय नागरिकता देने का जो प्रस्ताव है वो रखा है। ये लोग छः साल के बाद ही भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन कर सकते हैं। बहरहाल असम के कई संगठन इस निर्णय के खिलाफ हैं, इसके खिलाफ हैं। इनका कहना है कि 1985 के जो ऐतिहासिक असम समझौते के ये प्रावधानों का उल्लंघन है, जिसके मुताबिक 1971 के बाद बांग्लादेश से आए सभी अवैध विदेशी नागरिकों को वहां से निर्वासित किया जाएगा, भले ही उनका धर्म कुछ भी हो। इससे पहले राज्य में साझेदारी असम गण परिषद ने भी धमकी दी है कि अगर ये विधेयक पास होता है तो वो राज्य की भाजपा सरकार से गठबंधन तोड़ देगी। एजीपी ने इस विधेयक के खिलाफ हस्ताक्षर अभियान भी शुरू किया है।
Congress भी इस बिल के विरोध में है। Congress का कहना है कि विधेयक उन्नीस सौ पचासी के असम समझौते की भावना के खिलाफ है और राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर एनआरसी पर भी इसका प्रभाव पड़ेगा। बात करेंगे आज कंबोडिया की। वहां पर 1970 के दशक में देश पर राज करने वाले ख़मेर रूज के दो वरिष्ठ नेताओं को पहली बार नरसंहार का दोषी करार किया गया है। अगर देखें तो बानवे वर्षीय एक नेता नुआन चिया ख़मेर रूज सरकार में विचारधारा प्रमुख थे और सत्तासी साल के जो क्यू संपान हैं वो पूर्व राष्ट्र प्रमुख थे। इन दोनों नेताओं पर संयुक्त राष्ट्र के समर्थन वाले एक आयोग ने लगभग 20 लाख लोगों की मौत के लिए आ, का जिम्मेदार होने का आरोप लगाया था। आयोग के अनुसार अगर देखें तो कंबोडिया में बंदूक की नोक पर शासन चलाने वाले जो संगठन था ख़मेर रूज के शासनकाल में वियतनामी मूल के चाम मुसलमानों को चुन चुनकर हत्या की गई थी उनकी। तो ये दोनों नेता पहले से ही जेल पे हैं, आजीवन कारावास की सज़ा काट रहे हैं। ट्रिब्यूनल ने ख़मेर रूज सरकार की तीन नेताओं के खिलाफ ये मुकदमा शुरू किया था। कंबोडिया के पूर्व विदेश मंत्री लेंग सारी तीसरे अभियुक्त थे, जिनका 2013 में सतासी साल की उम्र में उनका निधन हो गया था। कोर्ट ने दोनों नेताओं को मानवता के खिलाफ जाते हुए प्रताड़ना, धार्मिक उत्पीड़न, रेप, जबरन शादियां कराने और हत्याएं करवाने का दोषी करार दिया है। और ख़मेर रूज आपको बता दें एक कट्टरपंथी कम्युनिस्ट आंदोलन था जिसने साल 1975 से उन्नीस सौ नवासी तक कंबोडिया पर राज किया था। इस कम्युनिस्ट सरकार के जो प्रमुख थे वो सालोथ सार थे, जिन्हें पोल पोट के भी नाम से जाना जाता है। इस दौरान हुई हत्याओं को बीसवीं सदी के सबसे बड़े नरसंहारों में से एक माना जाता है और माना जाता है कि जो मार्क्सवादी नेता हैं पोल पॉट ने जो साम्यवादी विचारधारा को आ, अपनी तरह से परिभाषित किया और उसके बाद जो कंबोडिया का समाज है वो हमेशा हमेशा के लिए बदल गया। बहरहाल इन सारी खबरों को जाके आप द वायर की अंग्रेजी, हिंदी और उर्दू वेबसाइट्स पे पढ़ सकते हैं। इसी के साथ मैं सृष्टि द वायर बुलेटिन में आज इतना ही।
द वायर के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।